Hi everyone, welcome back to my channel Art Spectrum. I am Shilpa here. आज के वीडियो में मैंने प्लास्टिक के कंटेनर से मॉल्टी पॉपस और्गनाईजर या फिर इसे लॉंडरी बास्केट भी आप कह सकते हैं बनाया है. जिसे बनाना बहुत ही असान है और ये देखने में जितना complicated लगता है बनाने में उतना ही असान है. तो चलिए देखते हैं कि मैंने कैसे बनाया है. इसके लिए यहाँ पर मैंने एक पुराना प्लास्टिक का कंटेनर लिया है और साथ में जूट के मेरे पास कुछ क्लोथ के स्ट्रिप थे वो लिया है. यहाँ पर मैंने glue gun की हल्व से इन सभी स्ट्रिप को अंदर के तरफ इस तरह से स्टिक कर दिया है. अगर कोई बड़ा क्लोथ हो तो इसे स्ट्रिप में कट करने की ज़ूरत नहीं पड़ेगी, आप ट्रैकली से स्टिक कर सकते हैं. फिर बाहर के तरफ यहाँ पर मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा था, उसे भी glue gun की हल्व से इसे स्टिक कर लिया है. अब अंदर में बेस के तरफ और बाहर में बेस के तरफ इस तरह से मैंने कार्टबोट को स्टिक किया है, जिसके राउंड मैंने जूट क्लोथ को स्टिक कर दिया है. यहाँ पर round में cloth को stick करने के लिए कटमाक लगा दे तो यह अच्छी तरह से stick होता है तो इस तरह के मैंने दो pieces ready कर लिया है एक अंदर में base के तरफ लगाना है और एक बाहर में base के तरफ लगाना है यह मैंने अंदर की तरफ glue gun की help से stick कर दिया है बार के तरफ मैं बार में लगाँगी अब यहाँ पर मैंने 4 mm thick rope लिया है और इसके 4 pieces cut कर लिया है जिसकी लंबाई box के लंबाई से थोड़ा जादा है तो इस तरह से मैंने 4 fork rope को एक साथ stick कर लिया है और box के around यहाँ पर उपर की तरफ stick कर लिया है same method से मैंने 4 rope लिया है और horizontal में इसे stick करते गई हूँ तो इसे alternate उपर नीचे करके stick करते गई हूँ आप देख सकते हैं इसे मैंने कैसे stick किया है तो जहाँ जहाँ भी यह उपर और नीचे की तरफ जा रहा है वहाँ पर glue gun के help से stick करते गई हूँ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और इसे like और share भी करें यह organizer box बनने के बाद काफी study होता है तो उपर से लेके नीचे तक मैंने same method से rope को stick कर लिया है तो नीचे के तरफ length में थोड़ा extra मैंने रखा था जिसे नीचे की तरफ मैंने stick कर लिया है और जो end part है उसे हमेशा अंदर की तरफ stick करें ताकि वो दिखाई नहीं थे अब जो base के लिए मैंने circle बनाये थे उसे मैंने यहाँ bottom की तरफ stick कर दिया है अब उपर के तरफ मैंने braid बनाये हैं जिसके लिए मैंने 2-2 macram का rope लिया है इस तरह के 6 rope लिये हैं और इस तरह से braid बना लिया है और इन braid को मैंने box के around उपर की तरफ stick कर लिया है जिससे की वो उपर वाला rope दिखाई नहीं देगा और clean look देगा यहाँ पर stick करने के लिए हमेशा strong glue का यूज़ करें फिर bottom में मेरे पास यहाँ पर macram rope थे जो की जूट के हैं उसे मैंने stick कर लिया है इसे ना भी stick करें तो भी अच्छा दिखता है तो इस तरह से मैंने bottom में भी कुछ दूर इसे stick किया है और उपर के तरफ भी stick किया है अब चलिए हम लोग इसका cover बनाते हैं cover बनाने के लिए यहाँ पर मैंने cardboard को circular piece में cut कर लिया है जिसका diameter box के diameter के बराबर है उसके around मैंने यहाँ पर tannish pack का cloth था उसे stick कर लिया है और उपर के तरफ यहाँ पर मैंने rope को stick कर दिया है center में handle बनाने के लिए यहाँ पर मैंने wire लिये हैं और कुछ beats लिये हैं तो beats को wire के अंदर insert किया है और इसके end को इस तरह से twist करके center में लगा दिया है और उसके उपर इन rope को stick कर दिया है इससे कि वह अच्छी तरह से stick हो जाएगा और काफी strong रहेगा तो इस तरह से हमारे यह cover ready हो जाता है पर cover के outer edge को clean look देने के लिए यहाँ पर again मैंने braid बनाये थे उससे इस तरह से stick कर दिया है तो इस तरह से हमारे यह cover ready हो जाता है तो देखे कितने ही easy way में यह organizer box ready हो जाता है इस organizer box को आप किसी भी purpose से use कर सकते हैं इसमें toys रखे, clothes रखे या फिर कुछ भी grocery item रख सकते हैं I hope कि आपको आज का यह video पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो please do let me know in the comment section and don't forget to like, subscribe and share my channel Thank you Thank you झाल झाल